नमस्का दोस्तों, competition community में आप सभी का topic पे आते हैं और सबसे पहले बात करके हैं, saura या saura जन्जाती के बारे में, saura या saura, ये जो जन्जाती है, वो kularian मुल्गी जन्जाती है, इसे मुंडा समू भी कह सकते हैं, और कोलियारी समू भी कह सकते हैं, आई हम उनके निवास स्थान की बात करें, तो ये जो जन्जाती है, वो especially कहा निवास करती है, रायगर और महा समून में, तो देखिए, यहाँ पर 36 गड़ का मैप है, यहाँ पर रायगर कहां पर है, यहाँ पर है, यह वाला जो एरिया है, तो एक तो सौरा जन्जाती यहाँ निवास करती है, और दूसरा महा समून का जो यह है, मतलब यहाँ पर, देखिए, 36 गड़ की सीमा रेखा पर निवास करती है, और यह जन्जाती बहुत ही कम छेतर में, सीमी छेतर में शातर में निवास करती है, इसका मतलब यह है कि इस बुछना इत्याण deafरी करनाथ आधाये डिल्लमने में सार्या को लिगता है। शबरी करते हैं और लोग मुखी दें सांप पकड़ने का कार्या करते हैं गुझा gaan जाए histoire तो क्या है कि यह जन जाति है वह कहा निवास करती है और यह uzbolkyु कॉन सा कार्य कंति इता सॉप पकड़ने का करते हैं। अब नाइक्सि बात करते हैं गदबा या गडबा जनजाती के बारे में गदबा जनजाती ये जो जनजाती है वो कुल्यारिन समू की जनजाती है जो की इलोक स्वयम को गुडन के नाम से पुकारते हैं किस नाम से पुकारते हैं? गुडन के नाम से इनके रहवास की बात करें तो यह 36 गड़ में कहा कहा निवास करती है राइगड बस्तर और बिलासपुर में तो देखिए यहां पर क्या है आपका बस्तर का एरिया है तो यहां पर निवास करती है गदबा राइगड में निवास करती है गदबा और निवास करती है बिलासपुर में निवास करती है ठी आगे हम बात करते हैं कि बोली की तो ये जो ज़न जाती है वो घदबी बोली बोलती है जिस बोली को ना तो दूसरी। जन्जाती के लोग समझ पाते हैं और नाहीं बोल पाते हैं आगे बात करते हैं हम इनके अर्थ व्यवस्था की तो इस जन्जाती के लोग क्या करते हैं शिकार करते हैं मजदूरी करते हैं कंद मूले कत्रित करते हैं और कृशी करते हैं क्रिशी में यह लोग इस्थानांत्रि मुझा जा सकता है कि गदवा जन जाती के लोग का प्रमु قारिय क्या होता है तो क्या होता है हूं मानते हैं ऐसी और को गोड़े और बिलुक्ट याद रखिएगा कि जो कमार कोई लेंग खी कर दो दौनों को को कूछते हैं ठीक है याद रखिएगा इसे अगे हम बागर低 कि देखे इनका नाम क्या है घदबा या फिर क्या क्यों ने MP कि यह लोग ने अपने विरित्य हैं अपने song के time पर कॉंसा बादी अंत्र बजाते हैं कना भाज़ा वाद्य पजाते हैं नेक्स हम बात करते हैं अंध जन्जाती ये जो जन्जाती है ये दक्षिड भारत की जन्जाती है और दक्षिड भारत में इसे क्या कहा जाता है अनार ये जन्जाती के नाम से जाना जाता है ये जो जन्जाती वो महराश्ट्रा और दक्षिड भारत में निमास करती है तो ये बस्तर में निवास करती है, इसका जो विस्तार है, ये सिर्फ और सिर्फ बस्तर में है, अंध जंजाती कहां निवास करती है, ये जंजाती जो है वो दो अंतर विवाही समूहों में विभाधित है, आये देखते हैं कौन कौन से है, तो इसमें पहला है वर्तती और दूसरा है खाल कती है। यदि CGPSC में इस से related कुछ भी कोर्शन आएगा तो सिर्फ इतना ही आ सकता है कि यह दिर जाती निवास कहां करती है। तो कहां निवास करती है आप लोग याद रख्येगा बस तर ने। next हम बात करते हैं कंध या कोंड जंजाती की। तो इस जनजाती को कोंड या खोंड भी कहा जाता है, और क्या कहा जाता है, ये स्वयम को कुई लोका या कुएंजू कहते हैं, क्या कहते हैं, कुई लोका या कुएंजू, ये जो कुई लोका या कुएंजू शब्द है, ये तेलगू के को या कु से बना है, जिसका अर्ध हो चील इस एक अगया है कि ईंद्दर के निवाज करते हैं पहाड़ी शेत्रों में निवाज करते हैं कि तो यह निवास करते हैं राईगण में निवास सर्फ और जर्वोगों को पर काई जाता है kaadha कहा जाता है एसा माना जाता है कि गोफ गर इनको क्या कहा जाता है और ये इसली कि च्छतिजगर में निवास करते हैं जो कि च्छतिजगर का सीमा वर्ती जीला है इनके उपसमुहों की, तो यह जाती है, दो उपसमुहों में बटी हुई है, कुटिया कोंड और कोंड, तो देखे, कुटिया कोंड मतलब की जो लोग कुटी बनाके रहते हैं, तो यह लोग कहां रहते होंगे, यह लोग पहाडी खेत्रों में निवास करते हैं, तो जो कुटिया को ये जो जन जाती है वो मुख्य रूप से कहा निवास करती है उडिसा और बिहार के छेत्र में निवास करती है 36 गड़ में इसकी जनसंख्या बहुत कम है और ये विलुप्त होती जन जाती है मतलग कि लगा तारिफ की जन संख्या जो है वो क्या हो रही है कम होते जा रही है 36 गड़ में ये कहा निवास करती है तो आए देखते 36 गड़ में ये कहा निवास करती है बिलास्थूर, राइगर और ये जो पार्ट है आपका सरगुजा सरहुजा में निवास करती है, खड़िया जन जाती है, ठीक, आगे हम बात करेंगे इनकी उपजातियों के बारे में, तो इनकी बहुत सारी उपजातियां, ये बहुत सारी उपसमोहों में विभाजित है, जैसे कि दूद खड़िया, धिलकी खड़िया, पहारी खड़िया, द अर्थृबर स्थानांत्रिक करते हैं में चिक्वी सब्से Pacific के लोग पारंपरी कार्य है तो पारंपरी कार्य हाइए अगे हम सब्सक्राइब गिने धर मध्याति लोग बंदा देव की पूजा करते हैं इնके तेवहार की बार्ट करें तो यह लोग को इस पेशिटी करो सफेस्टरिल मनाते कर्मा और कुस्पुन्नि इसक्र पोयator सकते हैं तो सर्फिल्पन नियुखा पारमपरी काले के बाड़े में पंच आ सकता है तो डेखिए ये सारी धन जातियां जो है वो कहा निमाज कर दो खर्तिस गड के सीमा वर्ति जीलो में निमाज कर दो Zelia सब्से पहली बात तो ये दूसरी बात कि जो भी देखिए गदबा है सौरा है कोड है खरिया है यह सारी की सारी जनजातियां जो है वह राइगड में निमास करती है तो दक्षिड में कौन-कौन से निमास करती है अंध और गडबा और यदि सौरा की बात करें तो वह महा समुन में निमास करती बाकि सारी जनजातियां वह कहां है उपर की तरफ फीमावर्ती जीलों में निमास करती है तो यह आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा यह पूछा जा सकता है आज की वीडियो में हमने 5 जनजातियों के बारे में बात किया यह हमारे जनजाति में परिचर का आखरी पाट था अब हम अपने नेक्स वीडियो में क्या बात करेंगे कि जनजातियों के फैस्टिवल कौन-कौन से हैं कैसे मनाते हैं उन लोग उनका नृत्य क्या है उनके गान यह और कुछ जर्णाद बाते याद करेंगे कंपैरिजन लेवल पे जैसे कि स comparison level पे जो जनरल बाते हैं जो CGPSC में हमेशा alors पूछ हे जाते हैं हम पहले उसकी बात करेंगे और उसकी बदम आगे के जो लेक्से सुरीस उसके बात करेंगे जन्सातियों के फैस्टिवल के बारे में उनके नृत्य के बारे में, उनके सौंग के बारे में, उनके लोपनाटे के बारे में, उनके चित्रकरा के बारे में, तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद.